बिग टेडी और जैकाल ने उरे लंडन को RDX से उड़ाने का प्लान बनाया है लेकिन सोरिया ने मेहुल को बता दिया था कि आज रात लंडन आई को ब्लास करने का प्लान है इसलिए मेहुल और पूरी टीम वहाँ पहुत चुकी थी लेकिन मेहुल के आने से पहले ही पिग टेडी के गुंडों ने चारो तरफ RDX पिछा दिया था और चारो तरफ लास्त होने लगते है मेहुल सिक्योरिटी कार्ट के पीछे भाग रहा था योगि रिमोट उसके पास था लेकिन वो security guard की speed मेहुल से काफी ज़ादा थी मेहुल भागते भागते अचानक से कहीं गायव हो जाता है जब वो criminal पीछे देखता है तो वहाँ कोई नहीं था ये देखकर criminal की हवा टाइड हो जाती है और वो डर जाता है लोचकल आर्मी के आप बता सकते है मेहुल कहाँ पर चुपा हो सकता है सोचे सोचे ध्यान से देखिए नीचे पानी में बुलबुले आ रहा है इसका मतलब मेहुल पानी में चुपा हुआ है वो guard की नजर मेहुल पर पर जाती है वो पानी की तरफ आने लगता है ये क्या? वो गार्ट को कुछ भी नहीं होता, उल्टा आलिया के पैर में लग जाती है, आलिया फ्लाइंग गंग का बटन दबा देती है, लेकिन इससे पहले कि आलिया गोली की रखता से उर्पा थी, वो गार्ट हवा में चलांग लगाकर आलिया का एक पैर पकड़ लेता है और आलिया को गोल गोल घुमा के फेक देता है, आलिया सीधा पानी में जाके गिपती है, मेहुल सर, तब ही अचानक किसी सुपर हिरो की तरब मेहुल पानी से बाहर आ जाता है, मेहुल और उस क्रिमिनल के बीद में जोरतार पाइट होने लगती है, आलिया पानी के अंदर स जलंग लगा देता है और आलिया को लेकर बाहर आ जाता है लेकिन ये क्या आलिया के पहर से ब्लट निकल रहा था में उन्तुनाद अपना रुमाल निकाल कर उसे बाहन देता है आज आलिया किसी सोल्जर की तरफ वी कर रही थी तब ही वहाँ पर डिटेक्टिव एंडर्सन आ जाता है सारे लोग बूल बूले साइंटिस को दूरने लगते है तेकिन साइंटिस कही नहीं दिख रहा था तेकिन आलिया समझ जाती है कि साइंटिस कहां पर छुपा हुआ है वाचकल आर्मी क्या आप पता सकते है बूल बूले साइंटिस कहां पर छुपा हुआ है सोचे स ध्यान दे देखिए सार्वोले पेड के नीचे बूर बूर स्टिस का एक जूटा पेड़ा हुआ है मेहुल पेड के पास जाब कर देखता है तो सच मुझ सार्च पेड के उपर छोपा हुआ था सार्च नीचे आजाओ याई । तुम लोग तो फाइट कर लेते हो लंडन आई के पास बॉम डूनने लगती है अगर इतने सारे बॉम प्लास्ट हो गए तो लंडन आई का पता भी नहीं चलेगा सर यह बॉम को तो मैं एक मुक्का मार की तोट डालूंगी बॉम तूट जाएगा तो डिफ्यूस करने की नीडी नहीं है अलिया ऐसी गलती मत करना वरना तुमारा क्या होगा मुझे भी नहीं पता चलेगा इसके बाद सारे लोग काम पे लग जाते है जहां जहां भी बॉम मिल रहते फूर्बुलाय साइंटिस उसे डिफ्यूस कर रहा था तभी एक डस्बिन में आलिया को बॉम मिल जाता है और आलिया उसे डिफ्यूस करने का ट्राय करने लगती है आलिया भी ना सोचे समझे बूर्बुले साइंटिस की तरह बॉम का रेड बायर कट कर देती है वे उनके सारे कप्रे भी काले हो गए थे और भूर्बुले साइंटिस तो देखने लायक था ये आलिया के चक्कर में पूरी इंट्रेस कराब हो गई ये एक ना एक दिन मुझे पक्का मरवाएगी डिटेक्टिव एंडर्सन थोड़ा धूर था इसलिए उसे ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुआ मेहुल तुरंत अलिया के पास आता है और गुस्से में आस तुम्हारी वज़ा से सारे लोगों की जान जा सकती थी अलिया अलिया एकदम ढर जाती है और जोर जोर से रोने लगती है मेहुल उसे छोड़ कर बच्चे हुए बॉम धूमने लगता है बुर्बुला साइंटिस्ट और डिटेक्टिव एंडरसन भी मेहुल के साथ चले जाते है और उसके बाद कोई भी आलिया से बात नहीं करता तब ही वहाँ पर हैकर आधी आ जाता है आलिया तुम्हें क्या हुआ और मेहुल सर्थ कहां पे है लेकिन आलिया आधी से बात नहीं करती आलिया मैं तुम्हारे लिए चोक्रेट लाया था ठीक है चलता हूँ चोक्रेट का नाम सुनते ही आलिया के मुँ में पानी आ जाता है वो मैं भी चलती हूँ आधी आलिया को चोक्रेट दे देता है बस ये आकरी बॉम बचा है लोजकल आरणी क्या आप सोच के बता सकते हैं ये बॉम को डिफ्यूस करने के लिए कौन से वायर को कट करना होगा त्यान से अब्जर्व कीजिए और मुझे कौन सा वायर रॉंगली कनेक्टेड है वो सोच के बताए ब्लाक वायर रॉंगली कनेक्टेड है साइंटिस से समझ जाता है और ब्लाक वायर को काट देता है ये टैन्थ पोजिशन पर आता है नाइन्थ पर नहीं आदि सीदा मेउल के बाच आता है और उसे बताता है युशनने दो मिनिट के लिए बिग डैडी का मोबाइल है कर लिया था इस समय बिग डैडी और चैकाल लंडन के क्रिकेट गाउंड पे क्रिकेट मैच केल रहे है बिग डैडी तो काफी इंटरेस्टिंग निकला जहां से देखे स्टीडियम के भगल वाले गेट से बहुत सारे पानी के कैमपर्स अंदर जा रहे हैं में उनकी पूरी टीम अपनी भेस बदलती है, ड्रेस चेंज करते हैं और वाटर कैमपर लेकर स्टीडियम में गुज जाते हैं स्टीडियम के अंदर का नसारा देखकर सभी लोगों के होशोट जाते हैं स्टीडियम में चारों तरफ बोडिगार्ट और गरर खड़े हुए थे बिग डेडि के बहुत सारे गुंड़े स्टाइपर लेकर स्टीडियम में आने जाने वाले लोगों को देख रहे थे यहां बिग डेडि को पकड़ना इंपॉसिबल है यहां से निकलने में ही भलाई है मेहुल सभी लोगों को इशारा करके बाहर जाने के लिए बोलता है सारे लोग वाटर की खाली केमपर लेकर बाहर आ जाते हैं आलिया कहा रह गई मेहुल के पेरोतले जमिन की सकती है आलिया अभी भी अंदर थी और बिग डेडि के बोडिकार्ट को धोड़ा भी डाउट आया तो वो आलिया को कोली मार देंगे मेहुल तुरंट आलिया को कॉल करता है लेकिन आलिया कॉल रिसीव नहीं कर रही थी अब कोई वापस अंदर भी नहीं जा सकता था एंडर्सन प्लीज हेल्प मी आई नीड अ हेलिकॉप्टर, स्नाइपर गन और हैंक गरनेट डेटेक्टिव एंडर्सन तुरंट अपने लोगों को कॉल करके एक हेलिकॉप्टर मंगवा लेता है हेलिकॉप्टर बिल्डिंग के एक टॉप फ्लूर पे लैंड करता है मेहूल और आदी पुलेट पूप जैकेट पहन कर एक स्नाइपर गन ले लेते है मेहूल एंडर्सन से कहता है कि वो स्टेडियम के उपर जाके फाइरिंग करेगा जिससे स्टेडियम में भगदर मज जाएगी और मौकी का फाइदा उठा कर वो आलिया को लेके बहारा जाएगा मेहूल और आदी स्टेडियम के उपर जाने लगते है स्टेडियम के उपर पहुचते ही मेहूल हैंड गरनेट फेकने लगता है बिग डैडि के बॉडिगाड उसे बचाकर ले जाने लगते है आदी स्टेडियम के टेलिस्कोप से देख रहा था तो उसे आलिया दिख जाती है आलिया आराम से बैठके पॉपकंग खाते हुए मैज देख रही थी सर्थ हो रही आलिया लेकिन तब तक बिग डैडि के लोग हेलिकॉप्टर के उपर पाइलिंग करने लगते है पाइलेट हेलिकॉप्टर को घुपाने लगता है और तब तक भूल बुलै साइंटिस्ट और डेटेक्टिव एंडरसन स्टेडियम में पहुच जाते है वो लोग आलिया को लेकर बहार आ जाते है लेट्स को मेहुल और आदी हेलिकॉप्टर के साथ सई सलामत वापस लोटाते है हेलिकॉप्टर वापस उसे बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर लैंड करता है तब तक भूल भूल ए साइंटिस्ट और डेटेक्टिव एंडरसन भी आलिया को लेकर भाप पहुच जाते है मेहुल आलिया के उपर बहुत गुस्ता हो जाता है तो वहाँ क्या कर रही थी आलिया सर वो मैं मैच देखने लग गई और फिर इतना कहते ही आलिया रोहने लगती है और सीधा मेहुल के गले लग जाती है सारे लोग बहुत इमोशनल हो जाते है क्योंकि आलिया आज मरते मरते बच गई थी तब ही अचानक आलिया अपनी मुट्टी से एक चिप आधी को देती है मेहुल सर मैंने मौके का फाइदा उठा कर बिग डैडी के एक आदमी की चिप चुरा लिया है क्या पता इसमें बिग डैडी का कोई सीक्रेट डेटा चुपा हो मेहुल तुरान समझ आता है कि आलिया ये चिप चुराने के लिए स्टेडियम में रूख गई थी मेहुल आलिया को सौरी बोलता है लेकिन तब ही अचानक आस्मान में बिग डैडी की आर्मी आ चुकी थी बहुत सारे हेलिकॉप्टर्स मेहुल और उसकी पूरी टीम को चारो तरफ से गेर लेते है सारे लोग हाथ उपर कर लेते है मेहुल को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए बिग डैडी का एक हेलिकॉप्टर मेहुल की पास आने लगता है उसमें बिग डैडी बैठा हुआ था और उसके हाथ में एक स्नाइपर थी इससे पहले कि मेहुल कुछ बोलता अगर तुमने मेहुल सर के बारे में कुछ भी बोला तो मैं तुम्हारा मूँ तोड़ दूगी इतना सुनते ही बिग डैडी को बहुत गुछ सा जाता है और वो अपनी स्नाइपर गन से आलिया को टार्गेट करने लगता है स्टॉप स्टॉप प्लीज स्टॉप बिग डैडी को गॉली मार देता है गोली सीधा जाकर बिग डैडी के बाजू में लगती है और बिग डैडी का पालेट जोरों से चिलाने लगता है इतना सुनते ही सारे हेलिक डैडी के चारों तरफ आते हैं और मेहुल की टीम में फाइरिंग करते हुए वापस जाने लगते है। आलिया भी बगल में पड़े हेलिकॉप्टर के तुक्रे उठाकर फेकने लगती है। मेहुल और डिटेक्टिव एंडरसन एक साथ फाइर करते है। लेकिन बिग डैडी के लोग बिग डैडी को वहाँ से ले जाते है। मेहुल भी अपने टीम के साथ वापस होटल में आ जाता है। सारे लोग बहुत ठक चुके थे। रात में दो लोग उस होटल में आते हैं और मैनेजर को नोटो की गड़ी देकर मेहुल के टीम के बारे में पूचते हैं पैसो के लालच में मैनेजर मेहुल और उसकी टीम के बारे में सब बता देता है वो दोनों मैनेजर से डुब्लिकेट चाबी लेकर मेहुल के रुम में घुच जाते है मेहुल के रुम में हलका सा अंधेरा था और मेहुल बेट पर जूते पहन कर सो रहा था दोनों में से एक बंदा चाकू निकालता है और धीरे धीरे बेट की तरब जाने लगता है लेकिन तब याचानक तुसरा वाला बंदा समच आता है कि बैट पर मेहुल नहीं है वजकल आर्मी उसे ये कैसे समझता है कि बैट पर मेहुल नहीं है? सोचे सोचे ध्यान से देखिए सामने वाले परदे के नीचे किसी के पैर दिख रहे है इसका मतलब मेहुल ने बैट पर अपने चूदे रख दिये है और वो परदे के पीछे चुप हुआ है दूसरा वाला बंदा पहले वाले बंदे को चुप रहने का इशारा करता है और फिर अपना चाकू निकाल कर परदे की तरफ जाने लगता है लेकिन मेहुल परदे के पीछे से ये सब देख रहा था जैसे ही दूसरा वाला बंदा मेहुल पर अटाक करने चाता है मेहुल उसी परदे को तोड़ कर उस बंदे के चेरे को कवर देता है और उसी का चाकू चिंद कर पहले वाले बंदे के पैर पे मार देता है और वो बंदा नीचे घिर जाता है फिर मेहुल दूसरे वाले बंदे की कूप पिटाई करता है और कॉल करके आलिया को अपते रूम में बुला लेता है आलिया तुम इसे हैंडल करो मैं ये वाले बंदे की मरमपट्टी करके आता हूँ मेहुल उस आदमी के पैसे चाको निकाल देता है और फिर तुरन उस आदमी को लेकर नीचे होटल मैनेजर के पास जाता है नीचे पहुचते ही मेहुल समझ जाता है कि होटल मैनेजर भी उस बंदे के साथ मिला हुआ है कैसे logical army मेहुल को ये कैसे समझ जाता है मैनेजर आराम से बैठ कर खाना खा रहा है और होटल के अंदर आने का यही एक रास्ता है और मेहुल की रूम की दूसरी चाबी केवल मैनेजर के पास होती है मतलब मैनेजर ने उसे ये चाबी दे दी होगी मेहुल और उस बंदे के पैर में खून देखकर मैनेजर के हाथ से ब्रेट गिर जाती है वो इत्तम गबरा जाता है पुलिस से बचने के लिए मैनेजर मेहुल के साथ हो जाता है और फर्स टेट किट लाकर उस बंदे के पैर में पट्टी बानने लगता है तब मेहूल दूसरे बंदे को लाने के लिए वापस अपने कमरे में जाता है लेकिन कमरे का धर्वाजा अंदर से बन था और फाइट जैसे कुछ आवाजे आ रही थी मेहूल आलिया के लिए बहुत डर जाता है और डोर के कीहोल से दिखता है तो आलिया अभी तक उस बंदे के चेरे को पर्दे से कवर करके उसका बर्ता बना रही थी स्टॉप आलिया स्टॉप लेकिन मेहूल के आवाज आलिया तक नहीं पहुच पा रही थी और आलिया दनादन उस बंदे को मारे जा रही थी क्या कर रही हो तुम आलिया अगर उसे सास नहीं मिलती तो वो मर जाता सर इसने आपको जान से मानने की कोशिश की थी बस करो आलिया इसकी हेल्प ट्रेम बिट डेडी तक पहुच सकते हैं इसके बाद मिहूल उस बंदे से पूछ ताच करता है तो वो बंदा बताता है कि वो बिट डेडी का आदमी नहीं है उससे मॉर्गन नाम के एक आदमी ने मिहूल की सुपारी दी थी इंट्रेस्टिंग वेरी वेरी इंट्रेस्टिंग अब ये मॉर्गन कौन है मियूल उस आदमी से मौरगन का एडरस लेता है और डिटेक्टिव एंडरसन के साथ जाने लगता है जाने से पहले मियूल आलिया से कहता है आलिया इन दोनों को होटल के कमरे में बंद कर दो, मेरे आने तक इनका जहान रखना आलिया गन पॉइंट पर दोनों बंदों को और मैनेजर को भी बंद कर देती है और खुब मैनेजर की कुर्सी पर बेट कर डिटेक्टिव आईक्यू गेम खेले लगती है डिटेक्टिव आईक्यू गेम से तो मेरा आईक्यू बहुत अच्छा हो गया है उदर घुल्बुले या साइंटिस्ट अभी भी अपने कमरे में कर राटे लेकर सो रहा था उससे कुछ पता ही नहीं था कि बाहर क्या चल रहा है उदर मेहूल और डिटेक्टिव एंडरसन मौर्गन के एडरेस पर पहुच जाते है मौर्गन आउट ओफ सिटी एक खंडर में रहता है उसके टूटे-फूटे घर में जाने के लिए दो रास्ते है लोजिकल आल में क्या बता सकते है ए और बी में से कौन सा रास्ता मेहूल और अंडरसन लेंगे सोचे सोचे त्यान से देखे पहले वाले रास्ते पे बहुत सारी मकडियों के जाले लगे हुए है और दूसरा रास्ता एकदम साफ है मतलब मौर्गन यही रास्ते से आता जाता होगा मेहूल और अंडरसन दूसरे रास्ते से अंदर चले जाते है लेकिन अंदर का नजारा देख तोनों के पहरों तले समीन की सक्जाती है अंदर मोर्गन की डेड बॉडी पड़ी पड़ी होई थी और वहाँ चारों तरफ तरह तरह के लिक्विड रखे हुए थे यह लिक्विड क्या है मोर्गन के लैब में रिजर्च करता था तब ही अचानलत मेहुल के पास इंडिया से सोन्या का कॉल आता है और सोन्या मेहुल को बताती है कि मेहुल ने बिड डैडी को गोली मार दी थी इसलिए Big Daddy मेहुल के शहर मुंबई को तभा करके मेहुल से बतला लेना चाहता है आज रात Big Daddy और जैकाल वापस मुंबई आ रहे है इसका बतला पूरी मुंबई खत्रे में है लेकिन ये मॉर्गन को किस ने मारा यहाँ Big Daddy और जैकाल मुंबई आ चुके थे और उदर मेहुल भी अपनी पूरी टीम के साथ उसी रात वापस मुंबई आने का प्लान करता है और हैकर आद्मी फ्लाइट वेबसाइट को हैक करके चार देकेट बुक कर लेता है मेहुल देटेक्टिव एंडरसन को थैंक्स बोलता है आदी, आलिया कहा है सर, अप ही तो आलिया यहीं परती यह हड़की भी कभी नहीं सुत्रेगी मेहुल आलिया को कॉल करने ही वाला होता है कि तभी अचानक आलिया महां पर आ जाती है आलिया के हाँ ते बहुत सारे स्वीड के पकेट्स और एक गुलदस्ता था आलिया तुरान डेटेक्टिव एंडरसन को स्वीट और गुलदस्ता देकर हैंडशेक करती है ये देख सभी कुछ हो जाते है सारे लोग फ्लाइट में चले जाते है और फ्लाइट टेक आफ हो जाती है फ्लाइट के अंदर मेवल अपनी टीम को मुंबई का नक्षा दिखाता है और बिग डैडी को मानने का प्लाइन करता है सर मैं तो कहती हूँ बिग डैडी को किसी फंक्शन में बुला कर टपका ही देते है आलिया बिग डैडी कोई बच्चा नहीं है जो तुम्हारे बुलाने पर आ जाएगा आ सकता है हम सोन्या की हेल्प लेशकते है मेरे पास एक प्लाइन है अगली सुबा फ्लाइट मुंबई पहुच जाती है मेरे बुल तुमादे कैट बुक करता है और सारे लोग डॉक्टर संजना की लैब में पहुच जाते है डॉक्टर संजना की लैब का धर्वाजा एक लॉजिकल पासपर्ट से बंद है अपल, औरेंज, बनाना और कैरेट इनमें क्या और वन आउट है सोचे लोचकल आदमी और मुझे आपका आंसर कमेंट करके बताओ और वन आउट कैरेट है बाकी सारे फूट्स है और कैरेट वेजिटेबल है आलिया इसका जवाब दे देती है मेहुल प्रेस करता है और सब भी लैब के अंदर चले जाते है अंदर जाते ही आलिया सीदे डॉक्टर संजना के गले लग जाती है अरे तुम लोग आ गए? इसके बात आलिया अपना बैक खोलती है आलिया फौर इन से डॉक्टर संजना के लिए बहुत सारी चीज़े लाई थी ग्लास, कटोरी, बिस्किट्स, बहुत सारी फोटोस और बहुत कुछ आलिया तुमारा हो गया हो तो मैं डॉक्टर संजना से थोड़ी बात कर लूँ मेहुल डॉक्टर संजना से उनकी हेल्थ के बारे में पूछता है और फिर बिग डैडी और जयकाल के बारे में बताता है मुझे इस वक्त सोनिया से मिलना है उसकी हेल्प से हम बिग डैडी तक बहुच सकते है तो डॉक्टर संजना मेहुल से कहती है कि वो सोनिया को इनफर्म कर देगी और वो जल्दी मेहुल से मिलेगी आप अपना ख्याल रखे डॉक्टर संचना और सब भी फिर वहाँ से अपने घर चले जाते है मियूल अपने घर पहुचता है और लाइट चालू करता है तो ये क्या? घर के अंदर सारा सामान भिगरा पड़ाता मियूल अपने डॉक्यूमेंट चेक करता है तो डॉक्यूमेंट तो सारे सेफ थे मियूल अपने डॉक्यूमेंट को एक स्पेशल लॉकर में रखा था इसका पास्वर्ट सिर्फ मियूल की फिंगरप्रेंट से खुलता था लेकिन घर का बागी सामान टूट फूर गया था लगता है उसे जो चाहिए था वो उसे नहीं मिला मियूल पूरे घर को अच्छी तरह से चेक करता है तो उसे समझा जाता है कि उसके घर पे तोरफोर करने वाला आद्मी तोड़ी देर पहले ही यहाँ पे आया था तो हचकल आर्मी क्या आप पूरे घर के सीन को देखके बता सकते हैं मियूल को यह कैसे समझ गया सोचे सोचे ध्यान से देखिए मियूल के पाई जो आयन है प्रेस है वो बहुत गरम है और उसमें कोई पॉलिथीन जैसे चीज चल रही है मियूल तुरांद प्रेस स्विच आफ कर देता है इंट्रेस्टिंग वेरी फेरी इंट्रेस्टिंग इसका मतलब वो आदमी प्रेस से कोई सबूत मिटाने की कोचिश कर रहा होगा मियूल तुरांद अपने घर के पीछे वाले दर्वाजे से देखता है तो डस्ट उड रही थी इसका मतलब अभी-अभी वो आदमी यहां से भागा है और कार के टायर के निशान भी बने हुए थे मियूल अपनी बाइक लेता है और उसी रास्ते पे निकल परता है मियूल पुलीस भीट से बाइक चला रहा था थोड़ी दूर आगे एक चोराय पर मियूल को तीन कार दिखाई देती है तीनों कार्द अलग-अलग रास्ते पर जा रही थी मियूल तोड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सी कार का पीछा करना है लोजिकल आर्मी क्या बता सकते है मियूल को कौन सी कार का पीछा करना चाहिए यह है कार 1, यह है कार 2 और यह है कार 3 सोचे और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताए रोजकर आर्मी पहली वाली कार में तो एक फैमिली है इसका मतलब ये वाला बंदा मेहुल के गर नहीं आया होगा तीसरी कार एक वेल्ट ड्रेस आदमी चला रहा है और उसके पॉकेट में एक फ्लार भी रखा हुआ है अगर इतना उतर उतर वो मेहुल के घर पे करता तो इसकी ड्रेस खराब हो जाती थी और फ्लार इतने अच्चे से अभी तक नहीं होता था जरूर ये दूसरी कार भाला है मेहुल दूसरी कार का पीचा करने लगता है कार के अंदर जैकाल का लेफ्ट हैंड जग्गी था जग्गी मीरर में मेहुल को देख लेता है ये मेहुल कहां से आ गया जग्गी के पास स्पेशल स्पोर्ट कार थी जग्गी कार के स्पीड बढ़ा देता है और मेहुल की बाइक पीचे होने लगती है लेकिन मेहुल की बाइक भी किसी से कम नहीं थी मेहुल अपनी बाइक का एक बटन प्रेस करता है और मेहुल की बाइक स्पीड पकड़ने लगती है जगी बॉम लांचर से मेहुल के ओपर फायर कर देता है बॉम सीधा मेहुल के आगे ब्लास होता है और मेहुल पूरी तरह से इंजर्ड हो जाता है जग्ई अपनी कार को रोक कर हसने लगता है मेहुल तुम हमारा कुछ नहीं विकार सकते हमारे ओपर बिग डैडी का हाथ है मेहुल को बहुत गुस आ जाता है और मेहुल अपनी कर निकाल कर जग्द के ऊपर फाइरिंग करने लगता है लेकिन जग्द की कार बुलेट तो Wenyaul अपनी बुलेट मेंस मत करो यह तो काफी एल्टिटूट में लग रहा है लेकिन यह मेरे गर में क्या करने आया था इससे पहले कि मिहुल कुछ कर पाता जग्गी अपनी स्पोस्कार लेके वहां से चला जाता है लोजकल आर्मी जग्गी जैकार का लेफ्ट हैंड है अब तके 25 मडर्स कर चुका है और जासूची करने के लिए जग्गी को एक्सपर्ट माना जाता है दुनिया का कोई ऐसा ताला नहीं है जिसे जग्गी तोर नहीं सकता जग्गी ने बड़ी-बड़ी कंट्री में चोरी की है और पूरे आठ कंट्री की पुलिस उसे ढून रही है इंडिया को छोड़ कर बाकी सारी दूसरी कंट्री में जैकाल की स्मगलिंग का बिजनेस पुरा जग्गी कंट्रोल करता है बिग डैडी के कहने पर जैकाल ने जग्गी को मेहुल की जासूची करने की जिम्मेदारी दी थी और इसलिए वो मेहुल के घर पे गया था जग्ई मेहुल को इंजट करके आरहम से जह रहा था कि तब ही अचानक एक गोली सीधा आकर जग्ई के राइट हैंड मिरर में लगती है जग्ई कार के स्पिड बढ़ा देता है और कार को आटो पाइरेट मोट पे डाल कर वापस से बॉम लॉंचर उठा कर मेहुल के उपर फाइरिंग करता है मेहुल के आजुपाजु में बॉम ब्लास हो रहे थे लेकिन मेहुल सबसे बचता हुआ चक्टी को चेस कर रहा था वाहो क्या जंप लिया है मेहुल ने जग्गी बॉम लॉंचर से मेहुल के उपर निचाना लगाता है लेकिन मेहुल उससे पहले ही अपनी गण निकाल कर उसके कंधे पे गोली मार देता है गोली लगते ही जग्गी अपने जेब से एक रिमोट निकाल कर उसका बटन दबा देता है और देखते ही देखते उसकी कार हवा में उड़ने लगती है ये देखकर मेहुल के होश उड़ जाते है मेहुल पहली बार हवा में उड़ने वाली कार देख रहा था मेहुल एक के बाद एक fire करता है लेकिन जग्गी की कार वहां से उड़कर चली जाती है इसके बाद मेहुल तुरंट सोन्या को कॉल करता है तो सोन्या बताती है कि वो उस समय मुंबई बीच पर एक आदमी का इंतजार कर रही है वो आदमी बिग डैडी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे सकता है मेहुल तुरंट आरिया को कॉल करता है सर मैं तो डॉक्टर संजना के साथ खाना खारी हूँ आलिया अभी मिशन कंप्रिट नहीं हुआ है चल्दी से मुंबई बीच पर आजाओ वहाँ तुम्हें सोन्या मिलेगी आलिया तुरंट एक पेपर में दो आलू के पराटे पैक करती है और अपनी स्कूटर से निकल पड़ती है उधर बूर बूले साइंटिस भी अपनी लाब में ब्लास्टिंग गन के लिए बुलेट्स बना रहा था और आधी अपने सिस्टम की हेल्प से मुंबई में होने वाली सारी साइबर एक्टिविटी को ट्रेस कर रहा था जंग शूरू होने वाली थी बिड़ डैडी कभी भी मुंबई पे अटैक कर सकता था मेहुल ले अपनी पूरी टीम को अलर्ड कर दिया था मेहुल जगी से फाइट करके बाइक पे वापस आ रहा था कि तभी अचानक उसके पास एक कॉल आता है और उसे पता चलता है कि मर्टी सीटी होस्पिटल में अचानक से बहुत सारे लोग आने शुरू हो गए है और सारे लोगों को स्किन प्रोब्लम हो रही है मेखुल तुरांद अपनी बाइक लेकर मल्टी सीटी हॉस्पिटल पहुँच आता है हॉस्पिटल के अंदर जाने के लिए तीन दर्वाजे थे रचकलार में क्या बता सकते हैं मेखुल तीनों में से कौन सा दर्वाज़ा लेगा सोचे सोचे पहले रास्ते से तो सारे लोग वीलचेर पे आ रहे है इसका मतलब हो सकता है यहाँ पे बोन फ्रैक्चर डिपार्टमेंट हो दूसरे रास्ते से सारे ओल्ड एज के लोग आ रहे है लेकिन तीसरे रास्ते से बहुत सारे लोग जल्दी जल्दी अंदर जा रहे है और कोई भी इंन्सान बहार नहीं आ रहा है इसका मतलब यहांपे कुछ तो नॉर्मल नहीं है मेहुल तुरनध वाइक पाल करता है और अंदर जाने लगता है तब यह अचैनक मेहुल को कुछ याद आता है और वो वापस बहार आने लगता है लोचकल आर्मी कि आप बता सकते हैं मेहुल ने ऐसा क्यों किया सोचे सोचे गेट के थोड़ा पिछे बॉड़ी और मास कवर का काउंटर है और अंदर सारे लोगों को स्किन प्रॉबलम हो रही है इसलिए मेहुल को सेवटी रखना चाहिए लोचकल आर्मी आपको भी हमेशा अपनी सेवटी रहना चाहिए मास्क, सैनेडाइजर्स, हमेशा हॉस्पिटल्स और पब्लिक प्लेसे में यूज करना चाहिए मेहुल पूरी बॉड़ी को कवर कर लेता है और अंदर चला जाता है अंदर का नजारा देख मेहुल के पैरो तले जमीन किसक जाती है सारे लोगों के स्किन में धाब धब्बे जैसे बन रहे थे और बहुत पेन हो रहा था डॉक्टर्स को भी बिमारी का पता नहीं चल रहा था मेहुल डॉक्टर्स से बात करता है लेकिन डॉक्टर के पास इसका कोई जवाब नहीं था कभी अचानक एक छोटा बच्चा रोते हुए मेहुल के पास आता है उसके गाल पूरे लाल हो चुके थे और उसे बहुत पेन हो रहा था मेहुल चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहा था मेहुल डॉक्टर्स से उन सारे लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन मागता है तो डॉक्टर्स मेहुल को सारे लोगों के डॉक्यूमेंट्स दे देते है मेहुल सारे डॉक्यूमेंट्स को ज्यान से देखता है ये क्या सारे लोग गौतम नगर के है मेहूल तुरंद दॉक्टर संजना को शॉस्पिटल आने के लिए बोलता है दॉक्टर संजना चल्दी से चल्दी यहाँ चाहिए मामला खाफी सीरियस लग रहा है थोड़ी देर में टॉक्टर संजना होस्पिटल पहुच जाती है टॉक्टर संजना तुरंद एक पेशेंट के उपर रिसर्च करती है और मेहूल को बताती है कि ये एक प्रकार का वाइरस है जो वाटर के साथ सबको दिया गया है इसका मतलब गौतमनगर के पानी की टंकी में कुछ कर पढ़ है मेहूल तुरंद अपनी बाइक से गौतमनगर की तरफ निकर पढ़ता है हो ना हो इसमें ज़रूर बिक टैटी का हाथ हो सकता है कहीं बिक टैटी पहले ही मुग भी तो नहीं आ गया मेहुल गौतमनगर बहुँच जाता है मेहुल तुरन पानी के टंकी के पास जाता है लेकिन महाँ किसी ने सारा सिस्टम तोड़ दिया था और पानी की सप्लाय लगातार हो रही थी अब क्या करों? मुझे कैसे भी करके इस virus वाले पानी के सप्ट्राइर होगी Logical Army के आप कोई idea सोच सकते है कि मेहुल क्या कर सकता है सोचे सोचे मेहुल के पास blasting gun है blasting gun की help से मेहुल पूरी टंकी को उड़ा सकता है और सारा पानी नीचे गेज जाएगा मेहुल running करते हुए काफी दूर चला जाता है टक्की के एक तरफ का इसा ब्लास्ट हो जाता है और सारा पानी नीचे गिर जाता है मेहुल जहन की सास लेता है कि तब ही अचानक उसके पास एक अनुन नंबर से कॉल आता है मेहुल आप इंटेलिजेन बट यू कांट सेव मुंबई और ये तो बस्षव वात है मेरे रहते रहते मुंबई को कुछ नहीं हो सकता और रही भात तुमारी और चैकाल की तो मैं तुम सब को देख लूँगा मेहुल कॉल कट कर देता है मेरा शक एक तम सही निकला उदर आलिया मुंबई बीच पर सोनिया को सर्च कर रही थी लेकिन बीच पर इतने सारे लोग थे कि आलिया कंट्यूस हो जाती है और दिमाग धंडा करने के लिए स्विमिंग करने लगती है थोड़ी दिबास संग्लासेज लगातार एक लड़की आलिया के पास आती है अलिया सोनिया से हाथ मिलाती है और सोनिया के साथ चली जाती है उदर फिक डैडी और जैकाल मिलकर एक पावरफुल रोबोट बना रहे थे जो हवा में ओर चकता है पानी में तेर चकता है और अकेले बड़े से बड़े ट्रक को भी उठा कर फेक सकता है इस रोबोट की हेल्प से हम पूरी मुंबई को बरबात कर देंगे और मेहुल कुछ नहीं कर पाएगा मैं मेहुल को अपने हाथों से मारूंगा उसने मेरा बहुत नुकसान किया है उदर सोन्य और आलिया को बिग डैडी का वो आदमे मिल जाता है जिसका सोन्य बीच पर वेट कर रही थी उस आदमी का नाम करन है और वो इंडिया में बिग डैडी के लिए क्लाइंट लेकर आता था तेकिन जैसे हैं इंडिया में बिग डैडी का नेटवर्क बढ़ा हो गया बिग डैडी ने करन को समुद्र में फेक दिया था लेकिन करन की जान बच गई और अब वो Big Daddy से बदला लेना चाहता है करनालिया को बताता है कि रोज रात को करीब दो बजे एक शिप मुंबई बीच पर आती है जिसमें Big Daddy के गन और स्मगलिंग का सामान होता है सोनिया ये बात मिहुल को कॉल करके बता देती है सोनिया हम लोग आज रात Big Daddy का शिप पकड़ लेंगे और फिर बदले में तुम Big Daddy को सिटी के बाहर बुला लेना Big Daddy से मुझे बहुत सारी बाते करनी है मेहुल बीच पर पहुँच आता है और दो बजे का इंतिजार करने लगता है अलिया क्या तुम्हें हमेशा कहने की पड़ी रती है कर दो एक पीस मैं दिखा लूँगा रात के दो बज जाते है जब तक मैं न बलू कोई fire नहीं करेगा तोड़ी दिर बाद एक बड़ा शिप वहाँ पे आ जाता है मिउल अपने साथ एक अनाउंसर भी लाया था विट डैदी के सारे लोग बहुत डर जाते है और अपने हाथ उपर करके शिप के बाहर लाइन से कड़े हो जाते है आलिया गन पॉइंट पर सारे लोगों की तलाशी देने लगती है थोड़ी दिर पाथ मुंबई पुलिस वहां पहुच जाती है मिउल ने मुंबई पुलिस को पहले ही इनफॉर्म कर दिया था मुंबई पुलिस पिट डैदी के सारे लोगों को पकड़ लेती है तब ही अचानक मिउल सोन्या से दीरे से कहता है सोनिया शिप के अंदर बिट्टैटी का एक आदमी चुपा हुआ है वोजकल आर्मी क्या बता सकते मियूल को ऐसा क्यों लगा सोचे सोचे ध्यान से देखिए थोड़ी दिर पहले शिप के फ्रंट पार्ट पे एक बॉक्स रखा हुआ था लेकिन वो बॉक्स अभी घायब है अब भला ऐसा कैसे हो सकता है इसका मतलब शिप के अंदर कोई जरूर छुपा हुआ है मियूल चुपके से शिप के अंदर जाता है तो बिट्टैटी का एक आदमी कोल बॉक्स को धीरे धीरे समुदर के अंदर फेक रहा था ताकि अगर पुलिस शिप को पकड़ भी ले तो उने गोल्ड ना मिले मियूल को देखते ही वो आदमी फायरी करने लगता है मियूल चलंग लगाकर एक बड़े बॉक्स से विचे चुप जाता है वो बंदा धीरे धीरे मियूल के पास आने लगता है अपनी जान बचाने के लिए मियूल टाइब लगाता है और उस आदमी को गोली मार देता है इसके बाद मियूल तुरंत रस्तिली का समुद्र के अंदर कूच जाता है उस आदमी ने समुद्र के अंदर गोल्ड के 10-15 बॉक्स को फेक दिये थे जिसमें करोरो रुपे का सोना था मियूल सुमिंग करते हुए वापस बीच पर आ जाता है मियूल उन कोल बॉक्स की डिटेल्स पूलिस को दे देता है और फिस सोन्या से कहता है बिग डैटी को कॉल करो, आज उसका किस्या खतमी कर देते हैं सोन्या बिग डैटी को कॉल करती है बिग डैटी, मैंने तुम्हारी शिप को पकड़ लिया है अगर अपनी शिप वापस चाहते हो तो एक घंटे बाद मंबाई बीच पर अकेले आकर मिलो शिप पकड़ जाने की कवर सुनते ही बिग डैटी बहुत ट्रस्टेट हो जाता है शिप के अंदर हजारो करोर का कोल था और हजारो की तादाद में गन्ज और वैपन्स भी थे लेकिन वो सिक्रेटली शिप में छुपे हुए है पोलिस और मेहुल उनको डूर नहीं पाएंगे हमें किसी विताराबों से वापस चाहिए थोड़ी दिर बात एक हाइटेक लगजरी कार मुंबई बीच पर आती है मेहुल उनको चुप जाते है कार के अंदर से भी डैडी बाहार आता है रियाली यू आर ब्रेव करल बेबी अधर्वाइस किसी में इत्ती हिम्मत नहीं जो मेरे शिप को हाथ लगा सकी बिग डैडी और सुनिया के बीच में कुछ बाते होने लगती है उदर आलिया मेहुल से कहती है सर मैं अब भी जाकर बिग डैडी को तपका क्या आती हूँ रूख वालिया बिग डैडी इतना पाकल नहीं है इतनी रात को मुंबई बीच पर अकिला आचाएगा हमें वेट करना चाहिए लेकिन तभी अचानक बात करते करते बिग डैडी सुनिया को चाकू बार देता है वालिया अभी तुम पाहर मता आता मैं जाकर देखता हूँ मेहुल तुरंट पीछे से जाकर कन फॉइंट पे बिग डैडी को पकड़ लेता है हैंड्स अप डेक्टिव मेहुल यर I know, I know, मुझे पाता था मेहुल ये सारा प्लान तुम मारा ही होगा अब मेरा प्लान देखो और फिर चारो तरफ गन लेकर बिग डैडी के लोग कड़े हुए थे जैकाल भी महाँ पर छुपा हुआ था मेहुल अपनी कन फेक देता है बिग डैडी मेहुल को एक जोड़दार मुख कमारता है मेहुल के मुझे ब्लड निकल लगता है मेहुल तुमने मुझे बहुत परिशान किया है आज के बाद कोई मेहुल का नाम नहीं लेगा पूरी मुमाई में बिग डैडी का नाम चलेगा तो अभी अचानक जैकाल बिग डैडी से कहता है बिग डैडी ये सोनिया मॉर्गन की तोस्त है इसी वज़े से मुझे मॉर्गन को मारना पड़ा वो सोनिया को हमारे बारे में बता देता इसका मतलब मॉर्गन को जैकाल ने मारा इतना सुनते ही बिग डैडी सोनिया के पेट में एक और चाकू मारता है और उसे उठाकर समुद्र में फेक देता है गुश्य से मेहुल की आखे लालो जाती है और मेहुल बिग डैडी को एक जोड़दार किक मारता है लेकिन तबी जैकाल के बॉडिगार मेहुल को पकड़ लेते है मेहुल ये देखो बिग डैडी अपने जेब से एक रिमोट का बटन दबाता है और मुंबई के बीच पड़ एक तशपूट लंबा रोबोट आ जाता है मेह, ये रोबोट सुबा होने से पहले पूरी मुंबई को तबा कर देगा मेह डैडी रोबोट को मुंबई की तरफ सेंट कर देता है मेहुल जोर से चिल्लाने लगता है आलिया रोको से वन्डावो मुंबई को बर्बाद कर देगा आलिया अभी तक मेहूल के सिगनल का वेट कर रही थी आलिया तुरन मेहूल की ब्लास्टिंग गन से उस रोबोट के उपर फाइरिंग करने लगती है येकिन ये क्या उस रोबोट पे कोई असर नहीं होता और वो रोबोट उल्टा आलिया के उपर एक पॉम फेक देता है और आलिया बुरी तरह से इंजर्ड हो जाती है आलिया अब क्या करेंगे हम कैसे बचाएंगे मुंबई को ग्रीन जायन को दिखकर बिग डैडी और जैकाल के होश हो जाते है ये क्या चीज है और फिर क्या था ग्रीन जायन एक एक करके बिग डैडी के सारे लोगों को मार देता है बिग डैडी के आदमी ग्रीन जायन तो पर फाइरी करते है लेकिन उस पे कोई एसन नहीं होता मौके का फाइडा उठाकर जैकाल एक बोट लेकर समुद्र के रास्ते भाग जाता है लेकिन मेहुल बिग डैडी को पकड़ लेता है दो रोके बीट एक जोरदार फाइड होती है उदर ग्रीन जायन बिग डैडी के रोबोट से फाइड करने लगता है ग्रीन जायन बिग डैडी के रोबोट को तोर मरोड देता है और मेहुल बिग डैडी की नाप में एक जोरदार मुख का मारता है मेहुल मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा उतने में वहाँ पूलिस आ जाती है और बिग डैडी को पकड़ लेती है मेहुल तुरन पलकता है और पानी में जप लगाता है मेहुल तुरन सुनिया को पकड़ता है और पानी के बाहर आ जाता है अलिया ओवर्रेक्ट मत करो वो जिन्दा है यह मैं नहीं यह पूरी टीम डेटेक्टिव का कमाल है